आज जो मैं हेल्दी सी रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, बिल्कुल अलग और यूनिक है। सुबह ब्रेकफास्ट में कुछ टेस्टी सा और हेल्दी से नाश्ता मिल जाए तो दिन बन जाए। आज आपको भी दिन बनने वाला मैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी से नाश्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही पौष्टिक है। बच्चों के टिफिन से लेकर पूरे परिवार के नाश्ते के लिए बहुत नई भी रेसिपी है फ्रेंड, आप ज़रूर इसे ट्राई करें। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को ना सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। यदि आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे जब भी तो मैं आगे बढ़ पाऊँगी, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा। रेसिपी को एंजॉय कर सकेंगे सभी डाइटिंग पर। कम तेल में बनने वाले नाश्ता मिनटों में बन के तैयार होता है। तो चलिए देख लेते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कच्चा आम का इस्तेमाल किया है। आजकल भरपूर मात्रा में आम आ रहे हैं, तो सीज़न चल रहा है यहाँ पर आम का, और तरह तरह के किसी भी तरीके का आम का इस्तेमाल कर सकते हो। मैं एक छोटा मीडियम साइज़ का आम ले रही हूँ, इसका छिलका हटा लेते पहले। आजकल यदि कच्चे आम का इस्तेमाल करते हैं तो तज्जे फ्रेश आ रहे हैं तो इसमें से ना तेजाब सा निकलता है, तो उसको हम पानी में डाल देते तो हाथों में इतना काला नहीं पड़ता है। यदि डायरेक्ट हम इसको ऐसे ही कट कर लेते हैं तो हाथों में काला भी पड़ जाता है, बहुत दिन तक इसके दाग भी नहीं जाते। मैंने इसको पानी में डाल दिए थे। अब हम इसका छिलका डालें। मैंने एकदम छोटा आम का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। चाहिए तो आप ऐसे ही कट करके भी ग्राइंडिंग जार में डाल सकते हो। जार भी अलग अलग किस्म के होते हैं, कई ग्राइंडिंग जार में बिल्कुल भी ग्राइंड नहीं हो पाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर कद्दूकस कर रही हूँ। हमें इस नाश्ते को बनाने के लिए एकदम फाइन सी प्योरी चाहिए, इसमें कोई लम्ब सा टुकड़ा ना हो, इस बात का ज़रूर से ध्यान रखें। तो मैं यहाँ पर कद्दूकस करके ले रही हूँ। मैंने यहाँ पर आम को कद्दूकस कर लिया है। अब मैं यहाँ पर दो मिर्च हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। दो हरी मिर्च हम बाद में डालेंगे, यानी कि इसमें कुल मिला के चार हरी मिर्च डालेंगे। यहाँ पर मैं इसको बनाने के लिए लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, तो जितना भी होगा हमारा हरी मिर्च का ही इस्तेमाल होगा इस नाश्ते को बनाने के लिए। और यहाँ पर धनिया फ्लेवर भी देगा, साथ में यहाँ पर कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा हरी मिर्च और यहाँ पर धनिया डालने से। इसको ग्राइंड करने के लिए पानी की जितनी आवश्यकता लगेगी हम उसमें यहाँ पर पानी ऐड करेंगे और फाइन से इसकी प्योरी बनाएंगे। यहाँ पर मुझे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। तो इसको हम यहाँ पर ग्राइंड कर लेते हैं। यदि हमें छानने की आवश्यकता लगेगी तो इसको छान लेंगे, तो मुझे यहाँ पर छानने की आवश्यकता नहीं लगेगी क्योंकि मैंने यहाँ पर ये आम को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर रखा था, तो यहाँ पर इसको यहाँ पर छानने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और ये फाइन सी प्योरी बनी है, तो अलग अलग ग्राइंडिंग जार में अलग अलग तरीके से यहाँ पर ग्राइंड भी होता है। प्योरी हम सारे निकाल लेते हैं मिक्सिंग बाउल में। थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसमें सारा मिश्रण जो चिपका होगा ना उसको निकाल लेते हैं। धनिया और हरी मिर्च डालने से इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और इसका कलर भी बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हमें कोई एक्स्ट्रा कलर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। छिलका हटने के बाद उसका कलर भी फीका पड़ जाता है। तो यहाँ पर धनिया का बहुत ही अच्छा कलर भी आता है, साथ में फ्लेवर भी आता है।
तो अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ बेसन। आधा कप मैं बेसन ले रही हूँ यहाँ पर। अरे बारीक वाला बेसन है, बेसन बारीक हो या मोटा हो कैसे भी चलेगा। बेसन के साथ मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ सूजी। ये दो चम्मच के बराबर, बड़ी चम्मच के बराबर सूजी होगी, ये बारीक वाली सूजी है। मोटी वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मोटी होगी तो उसको ग्राइंड कर लेंगे हम थोड़ी सी ग्राइंडिंग जार में, तो थोड़ा सा वो बारीक हो जाएगी। हल्का सा नमक भी ऐड करेंगे। तो मैंने आधी चम्मच के बराबर यहाँ पर नमक लिया है। नमक कम ही रखिएगा, बाद में लगेगा हमें तो यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं। पहले ज़्यादा नमक का इस्तेमाल मत करें, अच्छे से पहले इसको मिला लेंगे। सूजी यहाँ पर पानी को खूब सोखती है तो पानी का इस्तेमाल अच्छे से करें। हमें यहाँ पर इस तरीके का इसका बैटर चाहिए, जैसे डोसे वगैरह का बैटर चाहिए। बस थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और कंटिन्यूसली इसको चलाते जाएंगे। इसका बैटर हमें थिकनी चाहिए। तो दो तीन मिनट इसको बढ़िया से एक ही साइड आप चला लीजिएगा। चाहे तो आप किसी भी तरीके से यहाँ पर विस्कर का इस्तेमाल कर सकते हो इसको फेंटने के लिए। इसमें वॉल्यूम से आना चाहिए, सूजी भी फूल जाएगी अच्छे से। हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो दो से तीन मिनट हमें इसको लग जाएगा फेंटने में, इतना समय तो लग जाएगा। जिस तरीके से हमें यहाँ पर डोसे का बैटर चाहिए या फिर चीला का हम बनाते हैं ना बैटर, उसी तरीके का हमें इसका बैटर चाहिए। और पानी ऐड करेंगे इसमें। सूजी यहाँ पर खूब सारा पानी भी सोखेगी और इसको थोड़ा हम समय भी देंगे तो थोड़ा हमें यहाँ पर लिक्विड बैटर चाहिए। अब इसमें शाइनिंग भी आ गई, वॉल्यूम से भी आ गया। अब हम इसको ढककर रख देते हैं, पाँच मिनट तक रख सकते हैं या फिर आधा घंटा या एक घंटे तक आप इसको रख सकते हो। इसको इंस्टेंट भी बना सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर सूजी का इस्तेमाल किया था इसलिए इसको रेस्ट कराना थोड़ी देर है। अब यहाँ पर मैं ये कॉर्न ले रही हूँ। वेजिटेबल हम इसमें कट करेंगे, लेकिन मैं पहले अभी कॉर्न ले रही हूँ। कॉर्न यहाँ पर फ्रोजन भी होगा तो भी चलेगा, फ्रोजन मटर चलेगी या सिंपल सा ताज़ी और फ्रेश मटर भी चलेगी। आजकल ताज़ी और फ्रेश मटर तो बहुत ही कम दिख रही है। और यदि आप कॉर्न नहीं भी डालना चाहते हो तो इसकी भी कर सकते हैं। कॉर्न बहुत ही अच्छी लगती है, इसलिए यहाँ पर स्वीट कॉर्न का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके दाने आसानी से निकल जाते हैं, इसके हमने दाने हटा लिए हैं। जितना मुझे यहाँ पर चाहिए था उतना मैं यहाँ पर ले रही हूँ। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस में मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है, गैस भी कर दिया ऑन। कढ़ाई जो है हल्की सी गर्म हो जाए तो हम इसमें डालेंगे तेल। तेल या घी या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो मैं तेल ही ले रही हूँ, सिंपल सा वेजिटेबल तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में हमने यहाँ पर प्याज भी कट कर रखी है, तो प्याज ऐड करेंगे इसमें। जैसे तेल गर्म हो जाएगा, बाकी कोई तड़का वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ मैं, सिंपल सा प्याज। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की प्याज कट कर रखी हूँ बारीक सा, इसको मिला लेंगे। हमने इसका ना कच्चापन हटाना है, बस इतना इसको फ्राई करना है। मैं यहाँ पर कोई भी लहसुन वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो बारीक सी दो कटी हुई हरी मिर्ची का इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर। चाहे तो पेस्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो हमने बचा ली थी ग्राइंड करते टाइम वही हरी मिर्च है। एक टुकड़ा मैंने अदरक का भी यहाँ पर कद्दूकस कर लिया था। दोनों को ना हम प्याज के साथ बराबर से चला लेते हैं। हमने यहाँ पर सब्जियों में क्रंच रखना है, इसलिए हमने इसको बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ब्राउन नहीं करना है। हमने यहाँ पर कोई मसाला पेस्ट वगैरह नहीं बनाना है, तो हमें इसको सब्जियों के साथ ही फ्राई करना है। तो इसलिए हमें यहाँ पर लहसुन का ज़्यादा यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना था, तो मैंने यहाँ पर लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। कॉर्न के डालने डालेंगे यहाँ पर, मैंने उबला हुआ कॉर्न का इस्तेमाल नहीं किया था।
courn मैंने यहाँ पर कच्चा ही लिया था तो दो से तीन चम्मच के बराबर मैं कॉर्न का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में यहाँ पर घिसी हुई गाजर मैंने यहाँ पर बारीक से कट कर रखी है इसको, आप चाहे तो यहाँ पर कद्दूकस करके भी ले सकती हो। तो जितना हमें यहाँ पर आवश्यकता लगेगी उसी के हिसाब से हम वेजिटेबल घटा बढ़ा भी सकते हैं। दो यहाँ पर मैंने आलू उबले हुए लिए थे, इसको भी हम इस तरीके से तोड़ के, हाथों से तोड़ के डालेंगे। इसको हम यहाँ पर ग्रेट करके नहीं डालेंगे। सब्जी डालने के बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऐड करेंगे हल्का सा नमक। हमने यहाँ पर बैटर में भी नमक ऐड किया है। गरम मसाला ऐड करेंगे, आधे आधे चम्मच मैं ले रही हूँ थोड़ा थोड़ा करके। थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला, बस हल्का सा यहाँ पर मिला ले। और आम का इस्तेमाल किया था तो अमचूर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो कोई चाट वगैरह मत डालिएगा। ऑलरेडी यहाँ पर जो हमारा बैटर है वो थोड़ा सा हल्का सा खट्टा है। तो वेजिटेबल वाला मिश्रण को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा यहाँ पर ठंडा होने देंगे इसको। हम चाहे तो ना इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं, चाहे तो यहाँ पर पंखे के नीचे। अब मैं यहाँ पर पनीर की एक टुकड़ा ले रही हूँ, ताज़ा और फ्रेश है, जितनी आपकी आवश्यकता होगी उसके हिसाब से आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पर पनीर को कद्दूकस करके ले रही हूँ और इसको हमने वेजिटेबल के साथ नहीं यहाँ पर पकाया था। यदि आप यहाँ पर इसको टुकड़ों में कट कर रहे हो तो वेजिटेबल के साथ ही साथ में इसको हल्का सा यहाँ पर फ्राई कर दीजिएगा सब्जियों के साथ। जैसे हम सब्जी फ्राई कर रहे हैं ना, तब आप डाल दीजिएगा। चाहे तो यहाँ पर पनीर को इसकी भी कर सकते हैं, चाहे तो यहाँ पर चीज़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं हम साथ साथ में। तो मैंने यहाँ पर कुछ लच्छे प्याज भी कट कर रखे हैं, कुछ कलियाँ इसमें ऐसी रह गई है तो इसको हम हटा लेंगे। ऊपर से जब हम इसका रोल बनाएंगे ना तो कच्चा प्याज बहुत ही अच्छा इसका क्रंच आता है। तो आप चाहे तो यहाँ पर प्याज खाते हो तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप इसको डोसा कर लीजिएगा या रोल कर लीजिएगा या फिर चीला कर लीजिएगा। बहुत ही अलग और यूनिक रेसिपी है और बनने में बहुत झटपट बनती है। तो यहाँ पर सारी वेजिटेबल हो गई तैयार। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब बेसन और सूजी वाला बैटर को हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। सूजी अच्छे से परफेक्ट यहाँ पर बन के तैयार हो गई है और बैटर ज़्यादा थिक भी नहीं है, ज़्यादा थिन भी नहीं है। यहाँ पर हमें थोड़ा सा यहाँ पर थिक लगेगा तो थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल करेंगे। बैटर हमारा परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसी तरीके की कोई बोतल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे तो फिर पाइपिंग बैग का इस्तेमाल, नहीं तो नॉर्मल यहाँ पर जैसे डोसे चीला वगैरह हम बनाते हैं वैसे भी बना सकते हो। तो कैसे भी बना सकते हैं, मैं ऐसे ही बना रही हूँ इसको पाइपिंग बैग में भी, थोड़ी सी बोतल में भी भर के इसको बैटर आसानी से बन जाता है। तो यहाँ पर हमारा तवा भी अच्छे से गर्म हो रखा है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो सिंपल सा तवा गरम चाहिए हमें, ज़्यादा हाई पे नहीं, जैसे हम रोटी वगैरह के लिए करते हैं तवा गरम उसी तरीके से हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे। तवे पे जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना, नैपकिन की सहायता से इस तरीके से पूरी तरीके से इसमें पोंछ लेंगे हम। ये पैटर्न ना बिल्कुल भी नहीं चिपकता। यदि बिना ऑयल का भी हम यहाँ पर इसको बनाएं, लोहे के तवे पे भी आसानी से बन जाता है। जैसे हम रोटी वगैरह बनाते हैं तो डोसे वगैरह के लिए बहुत सारा तेल चाहिए होता है, चीला वगैरह के लिए, इसके लिए यहाँ पर ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता है। तो आप इस बात की चिंता ना करें कि ये चिपकेगा, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, चाहे आप कैसे भी बना रहे हो।
जो लोग बिल्कुल भी तेल और घी वगैरह, बटर वगैरह कुछ भी नहीं खाना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही हेल्थी नाश्ता है, में टेस्टी भी है। आप इसे रोटी की तरह सेकिएगा और हल्का ऑयल सा यहाँ पर मैं इसलिए ब्रशिंग कर रही हूँ ताकि इसमें थोड़ी सी शाइनिंग भी आ जाए। अब बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी स्वाद आएगा। तो पूरे परिवार के लिए बना रही हूँ इस तरीके का नाश्ता या बच्चों के लिए बहुत ही फ्लेवरफुल और इसका स्वाद का तो पूछिए मत। इसको हमने डोसे और चीले की तरह एक ही तरफ़ नहीं सेकना है, बस रोटी और चपाती पराठे वगैरह जैसे हम बनाते हैं उस तरीके से हमने दोनों तरफ़ से इसको अच्छे से सेकना है। सूजी और बेसन डालने से इसमें एक तो स्वाद आएगा, साथ में इसका कुरकुरापन भी बढ़ेगा। तो एक चीला हमारे बन के तैयार हो गया है और दोनों तरफ़ से हमने इसको बराबर से सेक रखा है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं किसी थाली या प्लेट पे और दूसरा इसमें हम चीला डाल देते हैं। तवा ऑलरेडी गर्म है, सेम तरीके से ऑयल डालना है, थोड़ा सा नैपकिन पेपर से पोंछ लेंगे एक्स्ट्रा ऑयल जो भी होगा। जो हमने यहाँ पर पाइपिंग बैग में बैटर भर रखा था ना, उस तरीके से यहाँ पर इसको भी डाल देते हैं। मैं यहाँ पर पाइपिंग बैग में डाल दी हूँ, साथ में बोतल में भी डाल दी हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर जैसे हम डोसा या चीला बनाते हैं करछी से, इस तरीके से आप बैटर डाल सकते हो। बस करछी से पूरे डोसे या फिर चीले की तरह जैसे हम तवे पे पूरा फैला लेते हैं ना, तो उसी तरीके से हमने इसको भी फैलाना है। बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर मैं इस तरीके से इसको लेबल कर लेती हूँ। ऊपर से हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे, दोनों तरफ़ से बराबर से सेक लेंगे। चीले हमारे सारे बन के तैयार हो गए हैं। ये मेरा लास्ट वाला चीला है। अब इसमें हम यहाँ पर जैसे डोसे वगैरह के लिए यहाँ पर हम आलू का मिश्रण डालते हैं ना, उसी तरीके से इसमें भी डालेंगे। आप चाहे तो कोई चटनी वगैरह भी लगा सकते हो, मैं कोई चटनी वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। सेम तरीके से हमने जो आलू वेजिटेबल का यहाँ पर मिश्रण बनाया था, ऊपर से जो प्याज के लच्छे कट कर रखे थे, तवा हमारा बिल्कुल यहाँ पर बंद है और गैस बिल्कुल बंद है। कच्चे प्याज डालने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा क्रंच भी आता है। कौन के दाने डाल देते हैं, साथ में कुछ यहाँ पर गाजर भी। चाहे तो और भी और भी यहाँ पर वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च कच्ची वगैरह जो काफ़ी लोग यहाँ पर क्रंची चीज़ें ज़्यादा पसंद करते हैं। हमने यहाँ पर वेजिटेबल को पका रखा था, हल्का सा क्रंच रखा था, आप चाहे तो कच्चा भी डाल सकते हो। जैसे हमने पनीर ऊपर से डाले उसी तरीके से। इन चीलों की खास बात यह है कि ना तो इसमें ज़्यादा तेल का इस्तेमाल होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। हमने यहाँ पर बेसन का इस्तेमाल किया है तो इसमें चीले का फ्लेवर भी आएगा, सूजी डालने से इसमें कुरकुरापन आएगा। सेम तरीके से जैसे चीला बनता है ना, उसी तरीके से इसमें फ्लेवर भी आएगा। आप इन्हें चीला कह लीजिएगा या फिर रोल कह लीजिएगा, वेजिटेबल रोल परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। किसी तरीके से हम कई दालों का इसका इस्तेमाल करके बना सकते हैं। छोटे बच्चों के टिफ़िन के लिए इस तरीके से हेल्थ नाश्ता बना रहे तो कट करके दीजिएगा। अंदर से जितनी भी वेजिटेबल रहेगी उनको खाने में भी सुविधा रहेगी।
तो बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्थी हमारा नाश्ता पूरे परिवार के लिए बन के तैयार हो गया है। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.